फ्रेंड्स, आज हम Antipumping relay के बारे में बात करेंगे। तो लास्ट वीडियो में हमने बताया था कि breaker की क्लोजिंग सर्किट्स के बारे में। तो सबसे पहले हम उस क्लोजिंग सर्किट से ही आगे बात करेंगे। सबसे पहले हम बताते हैं कि Antipumping relay क्या होता है। तो Antipumping relay एक ऑक्सिलरी रिले होता है। एंटी का मतलब होता है विरोध करना और पंपिंग का मतलब यहाँ पर कमांड से है, कमांड का विरोध करना। कमांड का विरोध करने का मतलब ये है कि अगर क्लोजिंग सर्किट पे अगर क्लोज कमांड दिया गया है और वही कमांड कंटिन्यूस परचेज कर रहा है, क्लोजिंग कॉइल को जला सकती है, बर्न कर सकती है, या फिर उस कंडीशन पे अगर फॉल्ट आता है और क्लोजिंग जो अपना जो टीएनसी है पुश बटन अभी भी ऑपरेटेड कंडीशन पे है या पुश कंडीशन पे है, तो इस कंडीशन में breaker एक के बाद क्लोज होगा, फिर ओपन होगा, फिर क्लोज होगा और फिर ओपन होगा। ये रैंडम ऑपरेशन चलने के कारण breaker को मैकेनिकली स्ट्रेस आ सकता है और brekar डैमेज हो सकता है। इन सब ड्रॉबैक को कम करने के लिए हम Antipumping relay काम करते हैं, यूज़ करते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा और समझते हैं कि Antipumping relay का मेन पर्पस क्या होता है। क्लोजिंग कॉइल्स में बहुत सारे interlock होते हैं जो हमने लास्ट वीडियो में समझ लिया है। इस पिक्स में भी बहुत सारी चीज़ें दिखा रहा है कि गैस प्रेशर, Antipumping का कॉन्टैक्ट, breaker खुद का कॉन्टैक्ट और आपका जो स्प्रिंग चार्ज का कॉन्टैक्ट एनसी होना चाहिए। अगर और इसके साथ साथ आपके जितने भी रिले हैं वो सब एनसी होने चाहिए, तभी हमारा क्लोज क्लोजिंग सर्किट पे आता है एनसी कॉन्टैक्ट। लेकिन यह कॉन्टैक्ट अगर Antipumping, यहाँ पर आप देखेंगे कि Antipumping क्लोजिंग कॉइल के हमारा पैरेलल लगा हुआ है, ये, ये हमारे Antipumping का कॉइल है जो क्लोजिंग सर्किट के पैरेलल में है, ठीक है। इसका मतलब यह है कि कमांड जो भी हमारे क्लोजिंग कॉइल तक आती है वो भी सेम पाथ में डिवाइड होकर क्लोजिंग कॉइल तक भी आती है, ठीक है। तो और इसी कॉइल का एक कॉन्टैक्ट आपको यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। अगर इसका मतलब यह है कि अगर हमारा Antipumping relay ऑपरेट नहीं है, रीसेट कंडीशन पे है, तो उसका एनसी कॉन्टैक्ट हमारे क्लोजिंग कॉइल के सीरीज़ में रहेगा और क्लोजिंग कॉइल के लिए सीरीज़ में रहेगा और डायरेक्ट क्लोजिंग कॉइल को कमांड देने के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ठीक है। अभी इतने ही सर्किट को, जो हमारा सिंपल से सर्किट है, इसी सर्किट को हम एक बड़े रूप में एक्सप्लेन करते हैं। ये आपका, अ, सिर्फ Antipumping पार्ट का ही सेक्शन व्यू है जो हैंड रिटन ड्राइंग है, इससे क्लियर हो जाएगा। यहाँ से breaker का कमांड आपका सीधे आएगा। Breaker कमांड आने के बाद ये आपका ब्रेक पॉइंट वन मैंने यहाँ लिखा हुआ है। ब्रेक पॉइंट वन ये कुछ नहीं है, यह breaker का नॉर्मल ओपन कंडीशन में जब breaker क्लोज नहीं है उस कंडीशन पे ये एनसी कॉन्टैक्ट है, ठीक है। और सिमिलरली Antipumping relay का जब वो पिकअप नहीं है, ये Antipumping है जो क्लोजिंग कॉइल के सीरीज में पैरेलल लगी हुई है, उसका एनसी कॉन्टैक्ट है जब वो पिकअप नहीं है। सिमिलरली यहाँ से दो पार्ट में होने के बाद फिर से ये दो पार्ट में बच जाता है, तो एक पार्ट में यहाँ पर दो सर्किट जो दो सर्किट जो Antipumping कॉइल के सीरीज़ में लगी है, उसमें एक है हमारा brekar के ऑफ कंडीशन का एनो कॉन्टेक्ट और Antipumping कॉइल का ड्रॉप कंडीशन में एनो कॉन्टेक्ट। इन सब का आपस में क्या रिलेशन है, बस दो मिनट में आपको क्लियर पता चल जाएगा। सबसे पहले हमारा जो कमांड है, सबसे पहले हमारा कमांड सीधे आता है, क्योंकि brekar हमारा अभी ऑफ कंडीशन में है तो हमने उसका एनसी कॉन्टेक्ट लिया है, तो इस सिंपल कमांड यहाँ से ये एनसी बन जाए, बना हुआ रहेगा। कमांड यहाँ के थ्रू हो चुका है, इसलिए कमांड आगे जाएगा। Antipumping relay कॉइल अभी हमारा रीसेट है, ड्रॉप पिकअप नहीं है, इसलिए ये कमांड सीधे एनसी है तो सीधे कमांड यहाँ तक आ जाएगी। और क्लोजिंग कॉइल में हमारा कमांड चूँकि यहाँ तक है, यहाँ से निगेटिव आ रही है, तो ये इसको ऑपरेट कर देगा। जैसे ही ये पहला केस हो गया, जैसे ही ये क्लोजिंग कॉइल ऑपरेट करेगा brekar हमारा क्लोज हो जाएगा। तो brekar का ये जो कॉन्टेक्ट है जो अभी फ़िलहाल एनओ था, वो जस्ट इसके बाद एनसी हो जाएगा। तो brekar का ये जो कमांड है वो एनसी हो जाएगा। ठीक है, यहाँ एक कॉइल अभी यहाँ तक कमांड पहुँची है, सिमिलरली एक कमांड आपका सिमिलरली यहाँ से घूम के यहाँ तक आ जाएगा। अब दो कमांड हमारे पास हैं, तो ये वाला एनसी हो गया और ये वाला हमारा कॉइल एनओ हो जाएगा। इसके एनसी कारण ये कमांड हो गई है और यहाँ पर brekar जो है आपका ये वाला ब्रेक पॉइंट वन काम कर गया है, ब्रेक पॉइंट वन ब्रेक हो गया है। ठीक है, ब्रेक पॉइंट वन ब्रेक हो गया है। ठीक, लेकिन जैसे ही क्लोजिंग कॉइल हमारा ऑपरेट हुआ, हमारा ये वाला सेक्शन जो है एनसी हो जाएगा और ये वाला सेक्शन ब्रेक पॉइंट टू जो है वो भी हमारा क्या कर जाएगा, सर्विस में आ जाएगा और ये वाली सर्किट भी यहाँ से ब्रेक हो जाएगी। तो अब हम कह सकते हैं कि क्लोजिंग कॉइल पे कोई भी सिग्नल हमारा नहीं पहुँच पाएगा, क्योंकि brekar हमारा एक्चुअल में क्लोज हो चुका है। जब brekar एक्चुअल हमारा क्लोज हो चुका है तो कमांड जो brekar के लिए आ रहा था वो दोनों कंडीशन पे यहीं तक आके रुका हुआ है। ठीक है, लेकिन दूसरी सर्किट में क्योंकि हमारा brekar भी क्लोज है, इसलिए जो एनओ कॉन्टेक्ट है वो एनसी हो गया और वो कॉइल तक आ रहा है। कॉइल तक जैसे आएगा तो ये ये जो पिकअप कॉन्टेक्ट है उसको एनसी कर देगा। तो यहाँ से भी जो अब ये पार्ट दो पार्ट में यहाँ से घूम के यहाँ तक आ रही है और इन दोनों कंडीशन में आपका जो Antipumping कॉइल को सिग्नल मिल रहा है और वो पिकअप कंडीशन पे है। ठीक है, जब तक वो पिकअप कंडीशन पे है तब तक हमारा ये break point break point two out है, मतलब ब्रेक पॉइंट टू में ब्रेक कंडीशन पे है। Brekar जब तक क्लोज कंडीशन पे है, ब्रेक पॉइंट वन भी हमारा है, मतलब सर्किट वहाँ पर कटी हुई है। अब मान लीजिए कि कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। अब मान लीजिए कि सर्किट में फॉल्ट आता है और आपका जो brekar है वो ओपन हो जाता है। brekar जैसे ही ओपन होगा, आपका सीबी का ये वाला पार्ट, ये वाला सीबी का जो ये वाला जो कांटेक्ट है, ये कांटेक्ट एनसी हो जाएगा। ठीक है, ये वाला कांटेक्ट आपका हो जाएगा एनसी और ये वाला कांटेक्ट आपका हो जाएगा एनओ। ठीक है, क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? फिर से समझते हैं एक बार इसको। ठीक है, जैसे ही brekar, अब brekar में फॉल्ट आया तो ये वाला पार्ट जो हो जाएगा वो आपका एनओ हो गया, इसलिए कमांड यहाँ तक जुड़ी है। और इसके लिए क्योंकि ये तो ऑलरेडी एनसी है ही, ठीक है, ये तो ऑलरेडी एनसी है, और यहाँ से जो कमांड आ रहा था वो सिमिलरली आके ये भी एनसी हो गया है, इसलिए कमांड आगे यहाँ तक आ गई है। ठीक है, अब कमांड यहाँ तक आ गई है। पहले केस में अब इस कंडीशन में आपका जो 50, जो आपका जो Antipumping relay है अभी भी पिकअप कंडीशन में है, brekar अब क्लोज होकर ओपन हो गया है, लेकिन कॉइल हमारा एक बार जब वो पिकअप हो गया है तो brekar अब ओपन भी हो गया है ना, फिर भी इसका ये वाला कॉन्टेक्ट तो क्या है आपका एनसी ही है, और ये वाला कॉन्टेक्ट आपका ब्रेक पॉइंट टू कॉन्टेक्ट तो आपका एनओ ही है। मतलब अब कंडीशन में ना आपका दोबारा जो क्लोजिंग कमांड है अब ना आपका क्लोजिंग कॉइल तक नहीं पहुंच पाएगा जब तक हमारा Anti pumping relay reset ना हो जाए। ठीक है, तो फॉल्ट कंडीशन में दोबारा अगर ये चीज़ें कंटिन्यूसली हो रही है तब तक ये आपकी चीज़ें रीसेट नहीं होंगी, तब तक ये चीज़ें जब तक रीसेट नहीं होगी तब तक ये चीज़ें सर्विस में नहीं आएंगी। और आपका ओपन के बाद क्लोज और क्लोज बाद फिर से ओपन होने के बाद क्लोज कंडीशन आ रहा है तो वे ये जो यहाँ से सर्किट जो है आपका क्योंकि कटा हुआ है, ब्रेक पॉइंट टू अभी भी कटा हुआ है, इसलिए आपके क्लोजिंग कॉइल protect हो जाती है। ठीक है, यहाँ से सिग्नल से यहाँ से सिग्नल आ जाती है। यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि क्लोजिंग कॉइल जो Antipumping का जो कॉइल होता है वो सबसे पहले किसी दूसरे ऑक्सी कॉन्टेक्ट के कारण पिकअप करता है और अपनी ही रास्ते को बना देता है। जब ये, ये वाला पॉइंट जब आउट ऑफ सर्विस हो जाता है तो दूसरा जिसके कारण खुद का कॉन्टेक्ट को सीरीज में बना के अपने आप को सप्लाई लेते रहता है। हम इस कॉन्सेप्ट का बहुत जगह यूज़ करते हैं अपने सर्किट को protect करने के लिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम पिछले सर्किट में जाते हैं और आपको इसको दोबारा एक्सप्लेन करते हैं, जिसके आपको बहुत सारी चीज़ें और क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, क्लोजिंग कॉइल तक गया क्योंकि brekar एनओ कंडीशन में और ऑक्सिलरी ये भी पिकअप नहीं है, इसलिए ये एनसी कॉन्टेक्ट था, इसलिए सीधे सीधे ये सीधे सीधे क्लोजिंग कॉइल तक पहुंच गया। ठीक है, अभी क्या होगा, जैसे ही आपका जैसे ही आपका breaker जो है क्लोज होगा, जैसे ही breaker क्लोज होने के कारण क्या होगा, आपका ये जो कॉन्टैक्ट है यहाँ से जो कमांड आ रही है इसको भी ऑपरेट कर देगा, ठीक है, क्योंकि सर्किट यहाँ पर आ रही सीधे, इसको क्लोज करेगा, इसको ऑपरेट कर देगा, ये जैसे ही ऑपरेट होगा ये वाला पॉइंट एनसी होएगा, तो अब आपका जो कमांड है वो ऐसे भी आ सकता है, ठीक है। और चूँकि ये पिकअप हो गया इसलिए ये वाला पॉइंट आपका कट हो जाएगा। तो अभी सिर्फ एक ही सर्किट बच जाती है जो क्लोजिंग कमांड तक जाती है, वो कॉइल है आपका, वो कॉइल सिर्फ वो वाला सिस्टम बस आके यहाँ तक आके आपका रुक जाएगा, यहाँ तक आके रुक जाएगा। इसलिए सर्किट हमारा बार बार ओपन क्लोज की कंडीशन में बच जाता है। होप ये वीडियो आपको समझ में आ गया हो गया। फिर भी अगर आपको कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।